हमारी डेमोक्रेसी का मंदिर है पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट भवन जिस भव्यता के साथ बनाया गया है, जिस तरीके से भविष्य के बारे में सोच के बनाया गया है, उसके लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को साधुवाद देता हूं। और मैं साथ ही साथ ये भी कहना चाहूँगा कि जो विपक्षी दल इस गणतंत्र को हमेशा से अंडरमाइन करते आए हैं, चाहे एक ऐसा भी समय था जब अपने ही प्रधानमंत्री द्वारा जारी किए गए, अपनी सरकार द्वारा जारी किए हुए ऑर्डिनेंस को राहुल जी ने फाड़ कर पब्लिक के सामने, तो गणतंत्र को हमेशा उन्होंने अंडरमाइन किया है, डेमोक्रेसी को अंडरमाइन किया है। लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा माननीय प्रधानमंत्री जी को कि डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को वो मजबूत कर रहे हैं।
सर, एक तरफ इंफ्रास्ट्रक्चर तेजी से ये कार्य हुआ है, 2 साल से थोड़ा ही ज़्यादा समय लगा, कोरोना का एक चैलेंज था, उस दौरान भी काम चलता रहा और जिस तरह से काफ़ी कम समय में तैयार हुई है बिल्डिंग, इसके बारे में क्या कहना है आपका?
इतनी तेज़ी से इतना भव्य काम होना, इतना अच्छा काम होना, ये भी अपने आप में एक मिसाल है। काम कराने का, काम करने का जो तरीका है वो रेगुलर फॉलोअप करते हैं पीएम साहब, चाहे रेलवे के प्रोजेक्ट्स हो, हाईवे के प्रोजेक्ट्स हो, पावर प्रोजेक्ट्स हो, सोलर प्लांट लगाने हो, हर एक प्रोजेक्ट पे हर महीने प्रगति के माध्यम से रेगुलर फॉलोअप करते हैं। और आज की जनता एस्पिरेशनल पब्लिक है, एस्पिरेशनल जनरेशन है, सब के सब चाहते हैं कि वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ मिले, स्टेशंस हो, एयरपोर्ट्स हो, हर चीज़ पे आज के हमारे नौजवान एस्पिरेशनल नौजवान हैं, उनको इसी तरह के काम देना ये हमारी जिम्मेदारी है।
सर, एक आखिरी सवाल है, जैसा आपने पहले भी कहा कि विपक्षी दल अंडरमाइन करते रहे हैं, खास मौका है और जिस तरह से कई विपक्षी दलों ने बाइकआउट का निर्णय लिया है कांग्रेस सहित, तो क्या आपको लगता है कि अंतिम क्षण में भी उनको एक बार पुनर्विचार फिर से करना चाहिए अपने फैसले पर?
ज़रूर पुनर्विचार करना चाहिए, ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए।
Thank you.
धन्यवाद।